देखो देखो रूप की मछली मेरे जाल से फिसली जाए। पकड़ो पकड़ो रे।
दोस्तों, बॉलीवुड में एक ऐसी एक्ट्रेस रही है जिनके लिए डांस उतना ही ज़रूरी था जितना कि ज़िंदा रहने के लिए खाना पीना और सांस लेना। वो एक्ट्रेस थी मधुमती। इनका जन्म 30 मई 1944 को मुंबई के एक पारसी परिवार में हुआ था। उनके पिता एक जज थे। मधुमती को बचपन से ही डांस का शौक था
है नजर का इशारा संभल जा।
और इसी के चलते पढ़ाई लिखाई में उनका मन नहीं लगता था। लेकिन उन्होंने दसवीं तक अपनी पढ़ाई पूरी की। इसके साथ साथ वो डांस भी सीखती रहीं। वो भरतनाट्यम, कथक, मणिपुरी और कथकली के अलावा फिल्मी डांस भी करती थीं।
मैं मर गई मुश्किल में पड़ गई जान हाय हाय मुश्किल में पड़ गई जान।
स्कूल में पढ़ते हुए ही मधुमती ने स्टेज डांस करना शुरू कर दिया था और इसके बाद उन्हें फ़िल्मों में ऑफ़र मिलने लगे। वैसे तो वो फ़िल्मों में करियर नहीं बनाना चाहती थी, लेकिन फिर भी उन्होंने एक मराठी फ़िल्म का ऑफ़र स्वीकार कर लिया। मधुमती के पिता ने उन्हें फ़िल्मों में ये कहकर काम करने की इजाज़त दी कि वो केवल डांस से जुड़े ऑफ़र को ही स्वीकार करेंगी और एक्टिंग के ऑफ़र से दूर रहेंगी।
सलाम आ रहा है निगाहों से दिल का।
इसके बाद उन्होंने कई बड़ी व सुपरहिट फ़िल्मों में काम किया। इन्हें 1969 में फ़िल्म तलाश के शानदार शास्त्रीय गीत में अपनी शास्त्रीय नृत्य प्रतिभा दिखाने का मौका मिला, जिसके लिए उन्हें काफ़ी सराहना मिली। ज़ाहिर है, जब फ़िल्म को एक अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म समारोह में भेजा गया तो उनकी शास्त्रीय नृत्य गीत से प्रभावित अधिकारियों ने अपने अभिलेखगार में केवल उसी हिस्से को रखने का फैसला किया और ये उनकी प्रतिभा के लिए एक बड़ा बढ़ावा साबित हुआ। ये प्रसिद्ध निर्माता धीरूभाई देसाई ही थे, जिन्होंने युवा मधुमती की प्रतिभा को सबसे पहले पहचाना। वो एक समारोह में मुख्य अतिथि थे, जहाँ वो मंच पर नृत्य कर रही थीं और उन्हें अपनी फ़िल्म के लिए नायिका के रूप में साइन करना चाहते थे। लेकिन उनके पिता उनके अभिनेत्री के रूप में फ़िल्मों में आने के खिलाफ थे। बहुत समझाने के बाद उन्हें साल 1957 की फ़िल्म राजा हरिचंद्र में सिर्फ़ एक डांस नंबर करने की अनुमति दी गई। फिर साल 1960 में उन्होंने फ़िल्म ज़मीन के तारे से अभिनय की दुनिया में कदम रखा।
कौन? इंस्पेक्टर साहब?
लाइए मुझे दीजिए।
जहाँ उन्होंने डेजी ईरानी की सौतेली माँ की भूमिका निभाई। चूँकि इस फ़िल्म में कोई रोमांटिक दृश्य नहीं था, इसलिए उनके पिता ने उन्हें इस फ़िल्म में अभिनय करने की अनुमति दे दी। ये दो छोटे बच्चों, डेजी ईरानी और हनी ईरानी के बारे में एक बहुत ही मार्मिक फ़िल्म थी, जो अपनी माँ को वापस पाने के लिए ईश्वर की खोज में निकल पड़ते हैं। हालाँकि मधुमती की भूमिका छोटी सी थी, लेकिन उन्होंने अभिनय की ओर अपना पहला कदम बढ़ा लिया था। इसी फ़िल्म से उनका नाम हुतोक्षी से बदलकर मधुमती हो गया था। बाद में उन्होंने हिंदी फ़िल्मों में छोटी छोटी भूमिकाएँ और पंजाबी फ़िल्मों में नायिका के रूप में अभिनय करना जारी रखा। उनकी आखिरी हिंदी फ़िल्म थी अमर अकबर एंथनी,
अरे बिजली तू क्यों यहाँ चली आई?
बहुत दिनों से ये चाँद सा मुखड़ा कोठे को चमकाने नहीं आया, इसलिए मैं खुद दीदार करने चली आई।
जिसमें उन्होंने मुकरी के साथ एक छोटी सी भूमिका निभाई थी। दिलचस्प बात यह है दोस्तों कि 11 साल बाद, यानी 1971 में फ़िल्म बहरूपिया में उन्हें डेजी ईरानी के साथ नृत्य करने का मौका मिला। लेकिन डेजी, जिन्होंने एक बाल कलाकार के रूप में शो पर कब्जा कर लिया था, मधुमती जैसी डांसर के सामने कहीं नहीं टिक पाई। मधुमती एक बहुत ही बहुमुखी नर्तकी थी और उन्हें अपने समय के कई शीर्ष अभिनेताओं के साथ काम करने का मौका मिला और वो उन सभी के साथ बहुत दोस्ताना थी और बदले में सभी उनका मान सम्मान करते थे। शालीनता, संतुलन और तेज़ी का संयोजन, वो किसी भी तरह के नृत्य को उसी तत्परता के साथ आसानी से कर सकती थी, चाहे वो कैबरे हो या कथक हो या हो भंगड़ा। इनकी फ़िल्म पवित्र पापी से एक तेज़ गति वाला पंजाबी नृत्य है, जहाँ मधुमती का नृत्य देखना वाकई मज़ेदार है। अपने करियर के दौरान उन्हें अपने समय की अन्य लोकप्रिय और समकालीन नर्तकियों के साथ एकल और युगल नृत्य दोनों ही प्रकार के दिलचस्प नृत्य प्रस्तुत करने का मौका मिला। उन्होंने लक्ष्मी छाया के साथ फ़िल्म मेरे हुजूर, जो साल 1968 की थी, उसमें मन्नाडे द्वारा गाए गए और राजकुमार पर फिल्माए गए एक यादगार गीत पर नृत्य किया।
झनक झनक तोरे बाजे पायलिया झनक।
गाना था झनक झनक तोरी बाजे पायलिया, प्रीत के गीत सुनाए पायलिया। लक्ष्मी छाया के साथ उन्होंने फ़िल्म सुहाग रात में एक शानदार नृत्य भी किया, जिसमें वो नागिन के तरह नृत्य करती हैं और लक्ष्मी छाया मोर बनी है। उन्होंने कई गानों में बेला बोस के साथ भी काम किया। उन्होंने अपने समय की एक और उल्लेखनीय नर्तकी रानी के साथ भी कई फ़िल्मों में नृत्य किया। इनकी एक फ़िल्म कोबरा गर्ल, जो साल 1963 की थी, उसमें एक प्यारा सा गीत था, निगाहों से दिल का सलाम आ रहा है।
निगाहों से दिल का सलाम आ रहा है।
उसमें भी इन्होंने कमाल का नृत्य किया था दोस्तों। मधुमती की हेलेन से आश्चर्यजनक समानता उद्योग के भीतर सभी लोगों के साथ साथ दर्शकों द्वारा भी देखी गई थी। लेकिन जब मधुमती ने उद्योग में प्रवेश किया, तब न केवल हेलेन ने अपने लिए एक विशेष स्थान बना लिया था, बल्कि उनकी अपार लोकप्रियता के कारण हेलेन का गीत शामिल करना निर्माता के लिए लगभग ज़रूरी था। मधुमती की एक और फ़िल्म नाइट इन लंदन, इसमें भी उनका बहुत ही शानदार कैबरे नृत्य है।
जुल्फों की कहानी है, जन्नत की निशानी है।
हालाँकि हेलेन से मिलती जुलती होने के कारण लोगों ने मधुमती पर ध्यान दिया, लेकिन आगे चलकर ये उनके लिए अभिशाप साबित हुआ। उनके कई लोकप्रिय नृत्यों को हेलेन का नृत्य माना जाता था, क्योंकि दूर से देखने पर उन्हें हेलेन समझ लिया जाता था और केवल क्लोजअप शॉट में ही ये स्पष्ट रूप से पहचाना जा सकता था कि कौन-कौन है। शायद बेहतर गाने में हेलेन के लिए आरक्षित हो गए, लेकिन इसने मधुमती को अपने सभी गानों में अपना सर्वश्रेष्ठ देने से नहीं रोका। इस बात में कभी कोई संदेह नहीं था कि मधुमती अपने आप में एक बेहद प्रतिभाशाली नर्तकी थी
देखो देखो रूप की मछली मेरे जाल से फिसली जाए, पकड़ो पकड़ो।
और अपने सभी समकालीनों के साथ प्रतिस्पर्धा का आनंद लेती थी। हम हेलेन और मधुमती दोनों को फ़िल्म ये रात फिर ना आएगी के संगीत निर्देशक ओपी नैयर द्वारा रचित प्यारे गीत हुजूर वाला जो हो इजाज़त हो तो हम ये सारे जहाँ से कह दें,
हुजूरे वाला जो हो इजाज़त तो हम ये सारे जहाँ।
इसमें एक साथ देख सकते हैं। इन दो बेहतरीन नर्तकों के बीच चेहरे की अद्भुत समानता को कोई नज़रअंदाज नहीं कर सकता। संयोग से गाने में पुरुष नर्तक मधुमती के पति मनोहर दीपक थे। 1963 की फ़िल्म ताजमहल, इस बार एक शादी के गाने के लिए वो फिर से हेलेन के साथ काम कर रही थी।
ये एक चिढ़ाने वाला छेड़छाड़ गाना है, जिसमें वो एक लड़की की भूमिका निभाती हैं, जबकि हेलेन लड़की हैं। ये भी बहुत ही प्यारा गाना है। फ़िल्म पागल कहीं का में एक गाना है, जिसमें हेलेन शम्मी कपूर की प्रेमिका की भूमिका निभाती हैं। लेकिन परिस्थितियाँ उन्हें प्रेम चोपड़ा से शादी करने के लिए मजबूर करती हैं। अपनी शादी की रात की पार्टी में मधुमती को आशा भोसले के गाने सुनो ज़िंदगी गाती है पर कैबरे डांस करते हुए देखा जा सकता है, जबकि एक चिंतित और परेशान हेलेन प्रेम चोपड़ा के बगल में बैठी हुई है। मधुमती ने लोक नृत्य और भांगड़ा अपने पति मनोहर दीपक से सीखा, जिन्हें संयोग से आधुनिक मंच भांगड़ा का जनक माना जाता है। मनोहर दीपक को किसी और ने नहीं, बल्कि खुद शोमैन राज कपूर ने एक युवा महोत्सव प्रतियोगिता के दौरान देखा था, जहाँ मनोहर और उनके लड़कों के समूह ने भांगड़ा किया था। वो पंजाबी नृत्य से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने मनोहर को फ़िल्म जागते रहो के लिए साइन कर लिया, जिसमें उन्हें के मैं झूठ बोलिया कोई ना, के मैं कुफ्र टोलिया कोई ना इस गाने में नाचते और गाते हुए देखा जा सकता है। मधुमती ने संजीव कुमार की पहली गुजराती फ़िल्म कलापी में नृत्य किया और बाद में वो उनके राखी भाई बन गए। ये नरगिस और सुनील दत्त के भी बहुत करीब थीं। वो नरगिस को अपनी सबसे अच्छी दोस्त, रोल मॉडल, गुरु, मार्गदर्शक मानती थीं और जीवन में हर चीज़ के लिए उनका मार्गदर्शन करती थीं और सुनील दत्त भी उनके राखी भाई थे। महेंद्र कपूर द्वारा गाया गया गीत ना मुँह छुपे जियो और ना सर झुका के जियो, जो फ़िल्म हमराज से लिया गया था। ये एक स्टेज गीत है जिसे सुनील दत्त पर फिल्माया गया है और पृष्ठभूमि में मधुमती और गोपी कृष्ण के नेतृत्व में नर्तकियों का एक समूह प्रदर्शन कर रहा है। फ़िल्म मुझे जीने दो के लिए यूनिट को चंबल घाटी में डकैतों के ठिकानों पर जाना था। मधुमती पर फिल्माए गए एक डांस नंबर में भीड़ में असली डकैत बैठे थे, जो सिर्फ़ फ़िल्म की शूटिंग देखने आए थे। उन्होंने यूनिट और पुलिस को भरोसा दिलाया था कि वो कोई परेशानी नहीं पैदा करेंगे और सिर्फ़ शूटिंग देखेंगे और चले जाएँगे। शूटिंग के बाद ही मधुमती को पता चला कि उसने असली डकैतों के सामने डांस किया है और हालाँकि उन्हें ये सोचकर अजीब लगा, लेकिन बाद में सभी ने खूब ठहाके लगाए। बात करें अगर इनकी निजी ज़िंदगी की तो मधुमती की मुलाकात मनोहर दीपक से उनके पिता के निधन के छः महीने बाद हुई थी और वो दोनों पेशेवर रूप से साथ काम करते थे और एक दूसरे के प्रति परस्पर सम्मान रखते थे।
लेकिन दुख की बात यह है दोस्तों कि उनकी पत्नी कम उम्र में ही चार छोटे बच्चों को छोड़कर चली गई थी, यानी उनकी डेथ हो चुकी थी। चूँकि वो पत्नी की डेथ के समय परिवार के करीबी दोस्त थीं, इसीलिए नरगीस ने ही सुझाव दिया कि चूँकि बच्चे मधुमती को पहले से ही जानते थे, इसीलिए मनोहर के साथ शादी करना उनके हित में होगा। जी हाँ, मनोहर पहले से शादीशुदा थे। थोड़े विचार विमर्श के बाद 19 साल की छोटी उम्र में मधुमती ने उनसे शादी कर ली और मनोहर के रूप में उन्हें एक बेहतरीन जीवन साथी मिला, जिसने न केवल उन्हें नृत्य जारी रखने के लिए प्रोत्साहित किया, बल्कि फ़िल्मों में अभिनय करने के लिए भी प्रोत्साहित किया। उन्होंने खुद के बच्चे ना होने का फैसला किया और ये वाकई अविश्वसनीय था कि मधुमती ने मनोहर के बच्चों को अपने बच्चों की तरह पाला, उनके लिए एक प्यारी माँ बनी और साथ ही अपने करियर को भी जारी रखा। आज उनके सभी बच्चे शादीशुदा हैं और अच्छी तरह से सेटल हैं और वो खुद के साथ शांति से रहती हैं। 25 साल तक मधुमती और मनोहर दीपक ने हिंदी व पंजाबी फ़िल्मों में काम किया। मधुमती की आखिरी फ़िल्म थी अमर अकबर एंथनी, जैसा कि हमने आपको बताया। इसके बाद उन्होंने फ़िल्मों में काम करना बंद कर दिया और अपना डांस स्कूल शुरू किया। उनके डांस स्कूल में कई नामी बॉलीवुड एक्टर्स ने उनके डांस सीखे, उनसे डांस सीखे, जिसमें अक्षय कुमार, गोविंदा, तब्बू और अमृता सिंह का नाम भी शामिल है। डांस के साथ साथ उन्होंने अपना एक्टिंग स्कूल भी शुरू कर लिया था। लेकिन साल 2002 में उनके पति मनोहर दीपक की डेथ हो गई।